दोस्तों, आपने थंबनेल पर सही पढ़ा, मोबाइल फ़ोन देने के लालच देकर लोगों को किस प्रकार से बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। आज के डेट में बहुत सारे ऐसे फ्रॉड किए जा रहे हैं। लोग आपको लालच देंगे मोबाइल फ़ोन देने का और मोबाइल फ़ोन के डब्बे के अंदर न्यूज़पेपर और भी कई ऐसे फालतू चीज़ें निकलती है और आप लोगों को बाद में पछताना पड़ता है। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है। हाल फ़िलहाल कुछ ही दिन पहले एक भाई के साथ में कुछ इसी प्रकार का वारदात हुआ है। उन्हें भी धोखा मिला है और उनसे पैसा लूटा गया है। तो आगे मैं आप लोगों को लाइव प्रूफ के साथ में दिखाने वाला हूँ। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यदि आप लोगों के पास भी कोई ऐसे फ्रॉड कॉल आए हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए इस भाई का कहानी आप लोगों को बताता हूँ। तो दोस्तों, ये जो भाई है इनके पास एक बार एक अननोन नंबर से कॉल आता है और कॉल के ज़रिए कहा जाता है कि आपके नंबर पर लॉटरी लगा है और एक ऑफ़र आया है। ऑफ़र के तहत आपको Redmi Note 9 Pro जो कि करीब चौदह हज़ार आसपास का मोबाइल है, वो आपको सिर्फ तीन हज़ार पाँच सौ रुपये में दिया जाएगा, ऐसा उनके द्वारा कहा जाता है। और ये जो भाई हैं उनके झांसे में आ जाते हैं और जो फ्रॉड होते हैं वह कहते हैं कि आप अपना एड्रेस, पता जो भी अपना लोकल एड्रेस है वो हमें सेंड करिए, आपके एड्रेस में हम कुरियर के द्वारा मोबाइल फ़ोन भेज देंगे। तो दोस्तों, ये भाई ने अपना एड्रेस उनको व्हाट्सएप में भेज देते हैं। उसके बाद कुछ ही दिन बीतने के बाद उनके पोस्ट ऑफिस में एक कुरियर के द्वारा पैकेट, मोबाइल का जो पैकेट होता है वो भेजा जाता है। और ये भाई जो हैं वो जाकर पोस्ट ऑफिस जो भी डाकघर होता है वहाँ से रिसीव करते हैं। रिसीव करने के बाद जब ओपन करते हैं तो मोबाइल बॉक्स के अंदर में न्यूज़पेपर और कुछ चाबियाँ, वो सारे चीज़ पैकिंग करके दिया गया होता है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कौन-कौन से चीज़ उनके द्वारा भेजा गया था। तो यहाँ पर आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, उनके द्वारा भेजा गया पार्सल इस प्रकार से पैकिंग किया गया था। उस भाई ने यहाँ पर वीडियो बनाया है और मुझे फॉरवर्ड किया है। यहाँ पर देखिए, डब्बा ओपन करने के बाद इस प्रकार से पैकिंग दिया गया था। उसके अंदर में देखिए यहाँ पर न्यूज़पेपर और बहुत सारे ऐसे फालतू के चीज़ें इसमें पैकिंग किया गया था। तो मोबाइल के नाम पर इस प्रकार से आप लोगों को धोखाधड़ी और ठगी किया जाता है। यहाँ पर देखिए दो चाबी है और न्यूज़पेपर है और एक कुछ यहाँ पर कार्ड है। तो दोस्तों, आप लोगों को सावधान रहने की ज़रूरत है। इस प्रकार से आप भी फ्रॉड के शिकार हो सकते हैं। यहाँ पर भाई का तीन हज़ार पाँच सौ तो चला गया, पर उसके बदले में यहाँ पर चाबी और न्यूज़पेपर उन्होंने पैकिंग करके भेज दिया है। तो दोस्तों, दुख की बात है, पर आप लोगों को बताना पड़ रहा है। यहाँ पर देखिए कैसा न्यूज़पेपर को पैकिंग करके भेजा गया था।
हाँ पेपर में कुछ है।
दोस्तों, ये कोई फेक वीडियो नहीं है और कोई भी स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं है, ये रियल घटना है। इस भाई के साथ में ये घटना हुआ और इसने मुझे कांटेक्ट किया और मुझे रिक्वेस्ट किया कि भाई आप एक वीडियो ताकि जो मेरे साथ हुआ है वो बाकी लोगों के साथ ना हो, इसलिए मैं इस वीडियो को आपके साथ शेयर कर रहा हूं।
बीबी न्यूज़ पे।
तो आप भी हमारी मदद करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों, आपने देख लिया होगा कि कैसे लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। यदि आपके पास भी कभी ऐसे फ्रॉड कॉल आते हैं तो उसे इग्नोर करना है, उनके जाल में नहीं फंसना है, नहीं तो आप भी लूटे जाएंगे जैसे कि इस भाई को लूटा गया है। विशेषकर हमारे गांव देहात के लोग, जहां पर पहले इंटरनेट की सुविधा नहीं थी और अभी अभी फ़िलहाल इंटरनेट की सुविधा हुई है, तो लोगों को इतना जानकारी नहीं है कि उनको लगता है कि सच में मुझे लॉटरी लगा है और वे उनके झांसे में आ जाते हैं। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि ऐसे कॉल आते हैं तो आपको अपने तरीके से जवाब देना है, क्योंकि गांव देहात के लोग बहुत ही भोले और मासूम होते हैं और ऐसे ठगबाज और धोखेबाज लोगों के जाल में फंस जाते हैं। बहुत सारे ऐसे व्हाट्सअप कॉल और फेसबुक मैसेंजर में आप लोगों को ऑनलाइन के ज़रिए भी फ्रॉड लोग आपको प्रेशर करेंगे, पर कभी भी उनके बातों में ध्यान नहीं देना है, क्योंकि आपको ऐसे भी बोला जा सकता है कि आपके मोबाइल नंबर पर 25 लाख, 3 लाख ऐसे आप लोगों को लालच दिया जाएगा। उनके लालच में नहीं आना है, क्योंकि कहाँ हम लोग 8 घंटा खून पसीना मेहनत करते हैं तभी भी हमारा सैलरी महीने का 15,000 से 20,000 मुश्किल से मिल पाता है। तो लोग क्यों आपको 3 लाख या 25 लाख या फिर फ्री में कोई लॉटरी नहीं देगा, ये बात आप लोगों को समझना होगा और ऐसे फ्रॉड लोगों से बचना होगा। दोस्तों, हमें खुद में सावधान और सचेत रहने की ज़रूरत है और जितना हो सके आप लोग लोगों को जागरूक करें, क्योंकि ऐसा घटना घटने के बाद यदि आप पुलिस के पास जाते हैं तो भी कुछ कार्रवाई नहीं की जाती है, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी पहले से बड़े-बड़े केस पड़े हुए हैं, उनका सोल्यूशन नहीं निकाल पा रहे हैं। तो हमारे ऐसे फालतू के चीज़ों में ध्यान नहीं देंगे, इसलिए हमें खुद में ही सावधान और सचेत रहना ज़रूरी है और ऐसे फ्रॉड से बचना है। तो दोस्तों, मेरा इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों को भी पता चले और उनको भी जानकारी मिले कि इस प्रकार से फ्रॉड किया जाता है। और अभी फ़िलहाल में जो भाई के साथ में हुआ है ऐसा बाकी लोगों के साथ ना हो। बहुत सारे लोगों को पहले से ही पता है, उनके पास फ्रॉड कॉल आ चुके हैं, पर जिनको भी नहीं पता है वे वीडियो देखने के बाद उनको भी जानकारी मिल जाएगी। इसलिए रिक्वेस्ट करता हूं कि जितना हो सके मेरा इस वीडियो को शेयर करने की कोशिश कीजिएगा।